दोस्तो ततकाल टिकट में हो रहे फ्रॉड और IRCTC रिफंड में हो रहे फ्रॉड को देखते हुए IRCTC ने अपना आएक्शन प्लान तयार कर लिया है जिसके तहत अब IRCTC पर सही प्रोफाइल न देने पर आपका अकाउंट डिलीट कर दिया जाएगा दोस्तो इसी बारे में आज ये वीडियो है तो ये वीडियो लास तक देखते रहेगा आपके लिए काफी ज़्यादा हेलफुल होगा और आज आपको कुछ नई जानकारिया भी सीखने को मिलेंगी वीडियो में आगे बढ़नें से पहले आपसे प्यार बージक्ब करना चाहूंगा तो यहाँ पर alert वाले option पर आएंगे और इसको पर click करेंगे उसके बाद यहाँ पर journal info वाले option पर click करेंगे तो आप जैसे click करेंगे तो आप नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक update लगाया गया है जिसमें बताया गया है कि fraudist को लेकर के जो लोग fraud कर रहे हैं रिफंड को लेकर के ततकाल टिकट को लेकर के उनके लिए जबरदास्ट अपडेट निकल कर आ रहा है तो इसको मैं हिंदी में translate करके आपको दिखा देता हूं कि क्या कुछ अपडेट निकल क अपड़ेगा ऐसी इस्तिती में अगर आपका सही निकलता है तब तो ठीक है आपका अकाउंट नहीं डिलीट किया जाएगा लेकिन अगर inquiry होती है अगर कुछ भी गलत निकलता है इमेल आईडी गलत निकलती है आपका मोबाइल नंबर ऐसा निकलता है जो चालू ही ना हो तो ऐसी इस्तिती में आपका अकाउंट डिलीट कर दिया जाएगा तो यह ततकाल टिकट और आई-र-सी-टी-सी रिफंड वालों के लिए खास तोर पर यह नियम बनाया गया है अगर आप आई-र-सी-टी-सी रिफंड में कोई फ्रॉड करते हैं तो यानि कि आप सही आई- पर वोचिंग